तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या 12th की क्लास आठ से पास करने के बाद क्या B.A. Political Science का जो कोर्से उसे किया जा सकता है के नहीं तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ B.A. Political Science कोर्स के बारे में और दोस्तो अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको जै जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन कौन से कोर्सस होते हैं तो मैंने उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखियेगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो आप मेंसे कई स्टूडन्स का दोस्तों ज्ये डाउट होता है कि कैन आई डू बी ए फूलिटिकल साइब कोर्स अप्टर ट्वैलफ॔र आर्ट से पास करने के बाद क्या बी ए पूलिटिकल साइब कर से उसे किया जा सकता है कि नहीं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ जी हाँ आप 12th की क्लास 8 से पास करने के बाद आप BA Political Science का जो कोर्स है उसे आप कर सकते हो और अगर मैं आपसे BA Political Science की eligibility के बारे में अगर मैं आपसे डिसकस करूँ तो BA Political Science का eligibility criteria दोस्तों जै कहेता है कि आपको जो 12th की क्लास है वो आपको पास करने पड़ेगी आपको 12th की जो क्लास है वो आपको कम से कम 50% marks के साथ आपको पास करने के बाद आपको BA Political Science में admission मिल और अगर मैं आपसे BA Political Science के course के बारे में आपसे मैं डिसकस करूँ तो BA Political Science 3 साल का undergraduate course है और इस course में खुल 6 semester होते हैं और एक semester की जो length होती है वो दोस्तों 6 महिने तक ही होती है तो अंत में दोस्तों मैं आपको उताना जाता हूँ कि आप 12th की क्लास 8 से पास करने के बाद आप BA Political Science का जो course है उसे आप कर सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BA Political Science course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिसकस किया है मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के मादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्ट हुई होगी और अगर आपको किसी भ पांजा कर भी देख सकते हो तो अंत में दोस्तों अभी आपको जै वीडियो केसी लगी अगर आपको जै वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना